आइए फ्रेंड्स कंप्लीट करते हैं अपने लेक्चर टू का पार्ट टू, जिसमें हम एक Orthographic Drawing को बनाना सीख रहे हैं। तो फ्रेंड्स एक बार मैं रिफ्रेश करने के लिए आपको बता देता हूं कि हम लेक्चर टू पार्ट वन में एक Orthographic Drawing बनाना चाहते थे और इस ड्राइंग को आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। ये एक Orthographic Drawing है फ्रेंड्स, जिसमें कि केवल हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस हैं। इस प्रकार की Orthographic Drawing को बनाने के लिए मैंने आपको कुछ स्टेप्स बताए थे। एक बार क्विकली मैं आपको इन स्टेप्स को दोबारा से रिफ्रेश करा देता हूं। Step number one, setting the units. Step number two, setting limits. Step number three, zoom and all. उसके बाद हमने यहाँ तक जो पोर्शन है फ्रेंड्स वो अपने पार्ट वन के अंदर कंप्लीट कर लिया था। आइए अब आगे बढ़ते हैं और मैं आपको दिखाता हूं कि किस तरह से हम इस ड्राइंग को कंप्लीट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स हमने अपने AutoCAD ड्राइंग के लिए यूनिट्स को सेट कर लिया है, लिमिट्स को सेट कर लिया है। अब क्योंकि मुझे इस लाइन, इस ड्राइंग को बनाना है लाइन कमांड से, तो लाइन कमांड लेने के बहुत सारे तरीके हैं फ्रेंड्स। हम इसको ड्रॉ के अंदर जाके लाइन कमांड को यहाँ से पिक कर सकते हैं, अदरवाइज हम इसको रिबन टूल बार के ड्रॉ पैनल से यहाँ से भी पिक कर सकते हैं, या फिर हम लाइन कमांड को टाइप भी कर सकते हैं, या फिर हम केवल इसका शॉर्टकट भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स इसमें एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि हमारी ड्राइंग ऑर्थोग्राफिक है। ऑर्थोग्राफिक का मतलब इसमें केवल हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस हैं। तो इस तरह की ड्राइंग्स को बनाने के लिए हमें AutoCAD में एक कमांड मिलती है जिसको बोलते हैं ऑर्थो कमांड। इस ऑर्थो मोड को ऑन करने के लिए आप इसके ऊपर जाके क्लिक कर सकते हैं। अब देखिए ये ऑलरेडी ऑन है फ्रेंड्स, अगर मैं इस पर दोबारा क्लिक करता हूं तो ये ऑफ हो जाता है। इसको ऑन करने का क्या तरीका है, मैं इसके ऊपर जाके क्लिक कर सकता हूं, या फिर इसके लिए मैं फंक्शन की F8 को यूज कर सकता हूं फ्रेंड्स। तो हमने ऑर्थो कमांड को ऑन कर लिया है क्योंकि हमारी जो ड्राइंग है वो केवल हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन से बनने वाली है। अब हम लाइन कमांड को ले रहे हैं। मैंने टाइप किया L, जो लाइन कमांड का शॉर्टकट है, एंटर किया और मैं अपनी ड्राइंग का स्टार्टिंग पॉइंट ए पॉइंट से अपनी ड्राइंग को स्टार्ट करूंगा। मैं यहां पर क्लिक कर देता हूं। आपको अपने माउस का लेफ्ट बटन फ्रेंड्स यहाँ पर केवल एक बार क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपने माउस का लेफ्ट बटन कहीं भी क्लिक नहीं करना है, आपको माउस से देना है केवल डायरेक्शन। और अब आपको लाइन की लेंथ देनी है। यहाँ पे हमें पता है कि हमारी लाइन की लेंथ है 600 सेंटीमीटर्स, तो मैं 600 यहाँ पे टाइप कर सकता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स हमारी लाइन यहाँ तक बन गई है। अब मैं डायरेक्शन को चेंज करूंगा अपवर्ड्स और यहाँ पर हमारी लाइन की लेंथ है 400। अब राइट की तरफ 200। तो आपको केवल माउस से डायरेक्शन को चेंज करना है और लाइन की लेंथ आप टाइप करेंगे कीबोर्ड से 200। फिर राइट की तरफ जाएंगे फ्रेंड्स हम 300 सेंटीमीटर। इसके बाद डायरेक्शन ऊपर की तरफ हो गई है 400 centimetres. Now left 100 centimetres, now up 100 centimetres. और हमारी ड्राइंग की टोटल लेंथ थी 1100 सेंटीमीटर्स, जिसमें हम 100 सेंटीमीटर ऑलरेडी लेफ्ट की तरफ आ चुके हैं, तो इस लाइन की लंबाई हो गई 1000 सेंटीमीटर्स। तो यहाँ पर मैं 1000 टाइप करके एंटर करता हूँ। तो फ्रेंड्स हम इस पॉइंट तक अपनी ड्राइंग को कंप्लीट कर चुके हैं। अब इस करंट पॉइंट को स्टार्टिंग पॉइंट के साथ में ज्वाइन करने के लिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं लाइन कमांड के अंदर हमारे पास एक क्लोज ऑप्शन होता है। इस क्लोज ऑप्शन को भी मैं यूज कर सकता हूं, या फिर मैं नीचे की तरफ डायरेक्शन करके 700 टाइप कर सकता हूं कीबोर्ड से, क्योंकि हमारे ड्राइंग की ब्रेड्थ है 700। तो यहाँ पर अभी मैंने नीचे की तरफ डायरेक्शन किया है फ्रेंड्स, और मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ 700। आप इसमें क्लोज ऑप्शन को भी यूज कर सकते हैं। आप जैसे ही एंटर करते हैं आप देख सकते हैं कि लाइन को ज्वाइन कर दिया गया है स्टार्टिंग पॉइंट से, और यहाँ पर हम अपनी ड्राइंग को कंप्लीट करने के लिए एस्केप कमांड एक बार यूज करके अपने इस ड्राइंग से बाहर आ जाते हैं, लाइन कमांड से बाहर आ जाते हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि हमारी ड्राइंग कंप्लीट हो चुकी है, और ये इस तरह से हमने अपनी पहली Orthographic Drawing कंप्लीट कर ली है। और इस मेथड को, ये जो मैंने मेथड यूज किया है फ्रेंड इस ड्राइंग को क्रिएट करने के लिए, इसको हम बोलते हैं डायरेक्ट डिस्टेंस एंट्री मेथड, क्योंकि इस मेथड के अंदर हमने किसी भी प्रकार के कोऑर्डिनेट सिस्टम को यूज नहीं किया है। हमने केवल डायरेक्शन देने के लिए माउस का यूज किया है और लाइन सेगमेंट्स की लेंथ लेने के लिए हमने कीबोर्ड से वैल्यूज को टाइप किया है। तो फ्रेंड्स ये मैं उम्मीद करता हूं कि ये आपको ड्राइंग को किस तरह से क्रिएट किया है ये आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको आगे बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि जब आप अपनी ड्राइंग को कंप्लीट कर चुके हैं और आपको अपनी ड्राइंग को चेक करना है एक्यूरेसी के लिए कि हमारी ड्राइंग 100% एक्यूरेट बनी है या नहीं, तो उसके लिए एक कमांड होती है डिस्टेंस कमांड। फ्रेंड्स ये कमांड आपको टूल्स के अंदर, इंक्वायरी के अंदर यहाँ पर मिल जाएगी, या फिर इस कमांड का शॉर्टकट होता है डी आई। आप इस डिस्टेंस कमांड से अलग-अलग लाइन सेगमेंट्स की अगर आप लेंथ को चेक कर लेंगे तो आपको ये श्योरिटी हो जाएगी कि हमारी ड्राइंग एकदम एक्यूरेट है। इसके लिए हमें फ्रेंड्स एक काम करना पड़ेगा कि इसके लिए हमें, क्योंकि हमें जो लेंथ चेक करनी है वो बिल्कुल लाइन के एंड पॉइंट से लेकर लाइन के एंड पॉइंट तक चेक करनी होगी एक्यूरेसी चेक करने के लिए। तो यहाँ पर एक हमारे पास और यूटिलिटी होती है AutoCAD के अंदर जिसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट स्नैप या ओ स्नैप। इस ओ स्नैप पे जाके आप राइट बटन क्लिक करेंगे और सेटिंग्स पे जाके आप लेफ्ट बटन क्लिक करेंगे तो हमारे पास इतने प्रकार के ऑब्जेक्ट स्नैप्स होते हैं।
इन सब ऑब्जेक्ट स्नैप में से अभी मुझे यूज करना है एंड पॉइंट, क्योंकि मुझे जो डिस्टेंस है वो लाइन के एंड पॉइंट से एंड पॉइंट तक ही चेक करना है। तो मैं अभी सबको क्लियर करके केवल एंड पॉइंट को ऑन कर दूंगा और मैं ऑब्जेक्ट स्नैप कमांड को भी यहाँ पर क्लिक करके ऑन कर सकता हूँ, या फिर मैं बाहर जाके फंक्शन की F3 को भी यूज कर सकता हूँ। अब मैं ओके करके बाहर आ जाता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर डिस्टेंस कमांड टाइप कर रहा हूँ, DI जिसका शॉर्टकट है, मैंने एंटर किया। जैसे ही मैं कर्सर को लाइन के ऊपर रखता हूँ, इसने लाइन के लेफ्ट एंड पॉइंट को सेलेक्ट कर लिया। मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा और राइट की तरफ ले जाके मैं फिर से क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर हमारी लाइन की लेंथ आ गई बिल्कुल एक्यूरेट 600 सेंटीमीटर्स। अब पिछले कमांड को दोबारा चलाने के लिए फ्रेंड्स आप चाहें तो एंटर की प्रेस कर सकते हैं, क्योंकि एंटर की को प्रेस करने से या कीबोर्ड पे स्पेस बार को टैप करने से हमारी पिछली कमांड दोबारा से रन कर जाती है। मैंने इस वाले पॉइंट पे क्लिक किया, इस वाले पॉइंट पे क्लिक किया, डिस्टेंस आप देख सकते हैं फ्रेंड्स आ गया 400। एक बार फिर से मैं इसको क्लिक करता हूं, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूं 200, यहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर क्लिक किया 200, यहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर क्लिक किया 300। तो इस तरह से हम सभी लाइन सेगमेंट्स की लेंथ को चेक कर सकते हैं और अपनी जो ओरिजिनल ड्राइंग थी उसके साथ में अगर हम इसको मैच कर लेते हैं तो हमें बिल्कुल 100% श्योरिटी हो जाएगी कि हमारी ड्राइंग एकदम सही है। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा और अब आप समझ गए होंगे कि हम किस तरह से Orthographic Drawing को AutoCAD में आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, प्रैक्टिस के लिए आप अपने नोटपैड पर खुद से कुछ Orthographic Drawings को स्केच कर सकते हैं, डायमेंशंस डाल सकते हैं और डायमेंशंस को चेक करने के बाद आप उन ड्राइंग्स के ऊपर खुद से प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप मेरे इस लेक्चर को शेयर करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आया होगा, इसको आप शेयर करिएगा, इसको आप लाइक करिए फ्रेंड्स। और अगर आपको ये पसंद आया है और आप चाहते हैं कि मेरे चैनल के वीडियोस आपको लगातार मिलते रहें तो आप इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर करें फ्रेंड्स। और हाँ फ्रेंड्स, आप बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको मेरे चैनल पे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग लेक्चर में, इसके बाद वाले लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू।